प्यारे, आप सब यहां पे आए और अपनी अपनी भावना के अधर साए, आपने शिरी गुर्मा राजी के चल्लों में अपने अपने भाव रखें पजनों के माध्यों से. हर्ज, गर्ज, और फर्ज. कौन कौन से? हर्ज, गर्ज, और फर्ज. इन तीनों में क्या डिफिरिंस है? आप इसको किस तीरिके से समझ पाते हैं? कि हम तो यह हर्ज, फर्ज, और गर्ज. पुर्ण आएगा? हर्ज, हम कई बार ऐसे होता है, आज ससंग में चलते हैं, अरे कोई बाते नहीं आज नहीं जाएंगे तो क्या हर्ज जाएं? और तो बहुते लोग गए हैंना? कोई रज नहीं है. अरे तुम्हारा तो समय बितान हुआ? हर्ज, कैसे नहीं हर्ज, बहुत सा लाता हैं, हम समझ नहीं खाएंगे ना? एक बाद याल आई, एक गाउं में बहुत बार सी आ रही थी, बहुत ज़्यादा. तो सब लोगों को यह टेंशन थी, कि यह रुकेगा कैसे. तो गाउं के बाहर एक बोले नाथ का बड़ा बंदित था. तो पंदत दिने एक बात कही, कि अगर कोई हर रोज, मतलब कम से कमी सो वंदें, ज़्यादा नहीं, तो इस शेविलिंग पर दो दिन के अंदर अंदर, सो वंदें एक धर के लोटा दूद का चढ़ा दें, और उसके बाद एक लोटा पतीले में डालता है, उसकी खीर बनेंगी, शेविलिंग पर भी चढ़ाना, और पतीले में भी डालना, पतीला नाथ दिया गया, तो जब उसके खीर बनाके बांटी जाएगी, तो ये सारा पानी गायब हो जाएगी, पंदर जी ने अपनी फिलोस्पी बतरी, अब पूरे नगर में धिंडोरा फेल दिया गया, विजो भी यह आई, और ये शेविलियों के दूठ चढ़ाएं और ये प्लोटा उसमें चढ बनेगी, अब वहां गाओं के जितने भी लोग के, सब आपस में एक विचार करने लगे, पर इंसी तो डाली आएगी, मैं नहीं भी डालूंगी तो क्या हुआ, मैं पानी डाला तो, प्रिंसी ने तो डाली दिया होगा, पूछानी उस से, सोनिया ने सोचा, मन्यू ने तो कोई वादनी मैंने ना डाला तो क्या हो गया, एक ग्रस पानी का डाला आएगी, दो दिन के बाद, बोले मार पे भी पानी पड़ा था, और पतीला भी पानी से भरा पड़ा था, दूद किसी ने पी डाला, क्योंकि सब यही सोचते रहे, कि उसने तो डाली दिया, मैं नहीं डाला तो हरज क्या है, यह हमारे लिए पतन की बात है, हम गुषरों पर आशरत क्यों हो जाती है, जो हमने करना है वो हम लग करेंगे, हम बूसराँ सोच छे लेकर रिस तो करीड है, हम नहीं भी करेंगे तो क्या हरज आ है नई हमें अपना काम सुख करना है, जो हमारी ड्य उसके बाद आता है गर्च। गर्च का क्या मतलब। हमारा कोई काम पटक रहा हो, तब तो हम साथ देखी देखता मना डालेंगे, क्यों कि आई हमारी। क्यों कि आज हमारी गर्च है। एक बात ही आद आगी अक्वर बीर्बन की। बीर्बन से उसके बाकी के दर्वारी थे बहुत जैलसी करते थे। तो करते थे तो करते थे। एक दिन की बात है, वो जो बाकी के दर्वारी थे, उन लोगों को मौका लगा और उनों ने मिलके जो है, उसको अक्वर के सब, वो था नी। तो सब दर्वारियां ने मिलके अक्वर के सब ने इत बात रखती। क्योंकि दिर्वार तो था नी न, बोले, महाराच इनकी आप बहुत ज्यादा तारीफ करते रहते हैं। और किसी का मोका ही नी देते हैं, आतिर बात क्या है। उन्होंने का, भाई वो हर प्रिशन का हाल होता है उसके पास, वो हर चीज को समझता है, करता है, सुनता है, ऐसे थोड़ी मरके तुमारी तरह है। आतिर में, आपने हमको तो भी मोका हींगे, आप हमसे कुछ पूछो के तो क्या हम जराब नहीं देंगे। तो अगर तुमने उसका सही जवाब ना दिया, तो तुम्हारा सर तलम करेंगे। और अगर तुमने सही जवाब दे दिया, तो हम बीपल को निकाल दोगा। तुम्हें को बीपल की जगा रखिए। तो अगर ने कहां, मैं ये पूछना चाहता हूँ, कि इस सिष्टी में सबसे बड़ी चीज क्या है, क्या है सबसे बड़ा। कोई बोला इश्वर, कोई बोला कुछ, कोई बोला माता पिता, कोई बोला धर्टी माता, सब ने अपनी अपनी समझ से जवाब दिया, बारिशा लेका, मैं तुम्हें तीन दिन का समय देता हूँ, कि इन दिन में accurate, सही आम सब चाहिए मुझको, ऐसे तुम्हारी करन नहीं है, कि कुछ भी बता दिया, कुछ कामार दिया, अब इंक पास सही जवाब ने इटा, इस सबसे बड़ी चीज, सोच में पढ़ेते हैं, कि सबसे बड़ा है क्या, प्यारे, उनों के दिमाग में आया भाई, कुछ नए, बीरबल भी पास चलते हैं, कोई बताएगा, इसका सही होता है, और बुझना बचाता है, ठैर, सब के समझें चाहिए, चाहिए, सब भे बीरबल के पास, और बीरबल से बोले, कि भाई, हमारी मदनकर, हमारी सर काड़ दिया आएगा, और ऐसे ऐसे सवाल पुछा गया है, और हमारे पास उसका जवाब, नहीं है, तुम बताओ, ओर लगे को ऐसे तो मैं भी नहीं बताएगा, ऐसे नहीं बताएगा, तुम एक भढ़िया के पाल्की लाओ, और उस पाल्की में कहार तुम्हीं लोग बनोंगे, चारों कंदों पे, बहरों यह पाल् कि आएगी मेरी, अब बता, जैसे बिएर बता गया, बैसे बियर्बर बतादागे, वैसे बहरा सबतागे, सब्सक्रों पाल्की दियार भी हो गया, पिछनों से आपाल्की साजवें लू और, और, बिएर्बर जिना बटाट गया, आपाल्कु फुद कोधी, और, बोकष. पर पेंचे भीरबल की पालगी आरिया करते हैं और राज महल में जहाँ पाउंचे ठीक महल के अंदर जहां दर्बार लगा था वहां पोची कि पालगी रखके तो है बाकी के दर्बारी खड़े हो गए बाजचानी का हा भी बताओ सबसे बड़ा क्या है कहते हैं कि इसके सलाम, होगे सलाम जी. तो बात्षाब भूली हाँ बेर मेरे में बता दिवर्ग सबसे बड़ी चीज क्या है? क्याते है, माराज सबसे बड़ी चीज गर्ज है. यह जितने लोग मुझसे इरिश्या करते था यह जितने लोग मेरे पीछे बढ़ेंगों ते आज मुने उठा करके लेके आया है क्योंकि इंती गानी आपकी बड़ी है सबसे बड़ी चीज क्या है दो हमारा भी यह जाता है गरज बढ़े करेंगे लेकिन अगर हम अपनी गरज से कुई काम करेंगे हमें कुछ भी करना है काम फर्ज समझ के करिए, कि ये हमारा फर्ज है, अगर फर्ज समझ के हम बात करेंगे, तो प्यारे हम सबनता को प्राप्त हो जाएंगे, और उनका प्यार को प्राप्त हो जाएंगे, और उनका प्यार को प्राप्त हो जाएंगे, और अगर हम फर्ज एक महत्मा जीए। ऑनको अपने हाथों से तीनों टाइम एक एक गिलास दूद और एक एक बाव बढ़ा सिलागते हैं। अपने सामने बठाए तो, अब इर्शालों शुरू, यह तो ज्यादा लाड़ साहब है, इसमें के क्या पर दिया है, यह क्या बात हो कि हमको तो गुर्माई अपने हाँ से कोई परशाद में दिया है, और वो कोई कुछ नहीं हमारा हाल भी कुछा, इस तो बड़ा जो है, वो एक बड़ वहां पर पकालियों ने हमला मंद गया, आशिरू पर, तो उस वक्त, वही महात्मा जी को शुरू गुर्माराजी ने इशारा किया, ज्रापर अस्तमे आ गया, सिवा का, उसने कहा, गुर्माराजी के सामने बेंतिके, कहते हैं, महाराजी इंसाफ से काओ कि मैं प पीछे से वार लातरे, आगे आपका आशिरूगाज जेलेगा, यह नी कहा मैं कर लूँगा, मैं में तो बड़ बड़ा है, दख्ष का सिर्क्यों कटा था वहाज मैं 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 तखा था ना, और आगे अब उपर भकर कर लगा रहा है, पर नहुं से मैं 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 मैं, तो उसने आगे तो मालिक आपकी किपप चलेगी, इनसे कहना जब पीछे रहें, और वो दोनों हाथों से तलवार लेके एक अकिले, महात्मा जी ने सब के टटटटी और सब को भगा दिया, लेकिन तभी, पीछे मुझे देखा तो, कोई भी नहीं तो सब बगने थे, और उसी बीच म किसी में पीचे से बार करके हुँगो, शिरी गुर्वारा जी ने फिर्माया, पता चला मैं इस तो बगना क्यों खिलाता था, आज वो अकेला लड़ा है, तो मैं खाते समलें, तो बड़ी मुवारी थी खा गया, खा गया, और तुम पीछे भी हिटिक सके, वो अपना जी और ये भी नहीं कि मैं नहीं जाओंगा तो क्या हर्च है, केवल में चीज क्या है, फर्ज, हमको अपने फर्ज को कभी भी नहीं बूलना चाहिए, जिसको कि हम बूल चुके है, आजकल सेवा चल रही है, जनम अश्ट में आगे सिर्प कनिया जी आ रहे हैं, और कनिया ज अश्ट में भी आ रहे हैं, आप लोगों कि क्या प्यारी है उनको मिलाने के लिए, एक तुम्हें तुम्हारा फर्ज बताया गया था, कि भाई समय पे आ जाना और आजार के वा रामदाने की सपाई की सेवा है, कोई धाफ्ते में एक बार आ रहा है, कोई आ ही नहीं रहा, क क्या हर्ज है, प्यारे, बड़ा मुश्बिल है, हमको कुछ भी करना हो, तो हमें अपना फर्ज समझ के नहीं, मेरी यू कि यह मेरा फर्ज है, मुझे जाने जाना है, ऐसे, जैसे क्लास में हर रोज अटेंडेंस देनी ही होती है, तब तो बने उनकी भी नजरों में रहों ग को कि असल लाएँ पता हो, तो फिर बड़ा गरच हर्द में बहुत परकश जाएगे तों हमको कुछ करना है, जरच से करना है, नहीं के घृश फ़ी करना है तो उन्हों को मणिस्टा चोला रही है, कि इतना प्यारे प्यारे शीर दिये है, इतनी सिम्दर सी काया दी, और उस उसके अंदर बैठके वो पुदी बोल हुई रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। आगे हमारा फारजी क्या कहता है? क्या कहता भही हमारा फारजी? कि उनके लिए भी हम कुछ है, समय निकाले वह यूट्यूब पर गहिया कि मेरी फोल पर बात हो रही थी, तो मैंने उनसे काल हैं आप सaupt मैं से इंवरन किया कर होah उने वो सुनहेंगे, तो भी हुसेंगे प्रिभास सुन्के क्या गहते हैं Target幫 Worse Le Bras जबजी साब . अर फिर ये वी करता हूँ और भीए उन्होने सवेरे की दो एध़ाईगंडcin की लिस्ट बताई पिर कहते हैं उसके बाद आप जो कहोगे मेरे मुसे निकुला जी आप कुछ नहीं करते हो आप सारा काम अपने नौकरों से करवाते हो एक बार तो बड़े चत्तर खागे नौकरों से ना ना भाई जी मैं तुद करता आप नहीं करते हो मैं लिखते हो कि आप कुछ भी नहीं कर रहे हों आप जो भी पाठ पूजाओं बता रहे हों ना यह सारा काम के नौकरों से करवारे हो पयों कैसे आप में ऐसे कैसे जिंटी से कहा दिये मैं कि बता रहे हों आप यह मताईये कि आप आदमा यह käyttार हो एक दियत फश्य cabinet कर लोगी नहीं का नहीं आप यह बताई है जब भी कभी कुछ होता है तो हम लोग क्या बोलते हैं साधारण भाशा में आज हमारे सिर में ड़ता है इतमिस हम कुछ और है और यह सिर कुछ और है आज हमारी कमर दुख रही है आज हमारा श्रीर दुख रहा है आज हम सुबहरा स और ये हाथ, पैर, मुँझ, जीव, आंकें ये तो हुआ नोका है। तो कि इसे आफ दर्वाते हो। पार्थ भी जीव ने कर लिया। तो मैंने का आपको इतना हसे इतना हसे उनकी हसी से आपसु आपके। करते हैं मैंने बूसरे अलेंटरिम मैंने पॉंट किया। अब तो हम ने उठा पाएं किसी कारवरेश्टरिम मैंने को किया। तो मैंने को किया। तो भाई जी आप में वह बाद कर लिए नोकार वाली। जीव भाग एक सो एक परसेंट तर्वाली। तो एक साथ तक अन्या मनगें आपकें शर्दा। हमने जो भी करना है अपने खुद करना। अपने आप खुद से करना ना कि नोकरों से करना। अब पूरे शरीर में आखें नोकर। शरीर नोकर। ये मू नोकर, सिर नोकर, पैर नोकर, पेट नोकर, सब कुछ नोकर। तो फिर हमारा क्या है। हमारे हैं स्वास और हमारा चित बस ये दो चीज़े हैं हमारी और आफिरे में ये ही चीज़े गाइब होती है तो पता नी चलता तो ही बिटी है वो भरेंग बोल लेंगे तो मेरे तो याद आगे क्या बताए ना आप लोग बहुत लोग जानते हो वो बच्चा अपना हिमाचल में गौरांग और पंदरा दिन पहले तो मैं उसको मिल कि आई उसकी ममी को और ता लो ख़तम होगी अग्धा बिल्ग होगी होगी हो आप लोग आप लोग बच्चे सीपट भी बजाए डान दी को जानते हैं शो के हम के अग्शव में पास ही होता इतना नहीं लग रहा था कि ऐसा कुछ हो जाईगा। पहली बार दल्य से लग दल्य से लगके रोई होता। कितना अजीव लगता है? पुछ पतर स्वास होता. स्वास की डोरी चलती चलती कहां पे कड़ जाएगी? बस इज़ तो चल पहली बस उपर से कड़ेगी उपर से कड़ गई तो इज़ से अटमेटिकी कड़ जाएगी यही दो चीज़े हैं हमारा जित जो दिखाई नहीं दिखने वाली साही चीज़े नोगतर हैं और जो जी नहीं दिख रही है वो है हमारी सिम्दन करना पूजा करना पाठ करना जो कुछ भी करना उससे करो तांकि यहां फिर इसमास भी जा रहा हो तो मुझे कुछ है उम्म तो निकल रहा हो तो क्या है प्यारे जो चीज हमारी है अब कोई किसी के घर गया है बेड़े का गिफ्त देड़ना राजबन जी को अब इनके घर में जलेगे हम लाए तो कुछ नहीं ते निकले और देखा यह मूरती तोड़ी और कोई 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 को दे दी समझ तो यह भी बेड़ी तो हमारी है जो जिस इनकी पोई इनको देने के बाद क्या वो बढ़ने में कोई कुछ बिचाएं सोच में नहीं पड़े तो हमारी तो नहीं काई है उनी का दिर हुगई हमारे तो नहाउपकर है अब ही हम चलो बेटे हैं बात यह पर झाला है जो दा तो हम ऐसे ही आए और खिल्की पे बैठे और बोलना शुरू कर दिया, ऐसे ही बैठे रहोगे, बैठोगे, क्यों? आज बैठे हो, तुम का ही ना बैठोगे, क्योंकि उस समय मेरा रध मिन होगा, हम सुप्षम हो चुके होंगे, और तुम सारे के सारे स्थूल में हो, और स्थ यही कारणे की माँ कुछ कहते है कि बिनाज गुरू के नहीं मिलता है, मेरी माँ, जानते ही हो फिर भी, सर्दान होने के नाते हो, भाईया, कितने चपजी साहब, सुपधनी साहब, पुरा ग्रंद साहब, मुझे भी ममी ने पढ़ना सिखाया, और तीन बार गुर्माजी की शर्ण की शरनी भी लगने कि अम्रसा पढ़ाया ताया, जाया जिके बिसमन अपना ही गुर्दवारा था। कर्ते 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 वी लिया, सब लोग हो जिसे साहब, साहरी रात बैटे को भीरी आ भीरी करती है, यह पे डरात रात रहीं में। मुझे आज भी याद है छोटे से थे इस बच्चे की दर है और आज भी याद है कि छोटा सा हमरा इसका की आजपन फॉर्थ हिस्सा होगा और उसमें जब अचानक प्रकाश होता है क्योंकि रांग पर लाइट जलाके बैठी थी मत्यानमा जोने राइट ताड़ दी तो हम लेंप चलाके लगे रिखना तो जिरोड़ी Yap कैना उसका है उसके बात चले यह फरच पर है यह जोटा सबस्राइब को जी daran अ जिबुझे लेंगे तो क्या हरच है उस्के सहाँ मेरा इसकोल लिखना है यह हमारा फरच है लेंप चलाके शुष्पुरी राग और मुझे वोस्तिति आज भी याद है कि चोटा सा कमरा एकदम बड़ी भीनी भीनी नीलिमा वाला प्रताश होता है बड़ा प्रताश में से एक खवा जाती है हम बिना गुनों के नहीं मिलते क्यों नहीं मिलते हैं? कारण जही है मैं सूखष रहा है स्थोल तो स्थोल ही संभालेगा स्थोल जहा सब्सक्राइब स्थोल की बात आज़े है और मंञेरी मां तो ऐसी पागल हुई हाई हाई मैं नानत के समय प्यों ना हुई आज़ा तु ठाट रूप रहे है हाई गुर्म गुमिसंग जी के समय हो जाती तो भी ठीकती आज़ता तो सब ऐसे गूम रहे हैं और रोती जाए रोती जाए तो ही बीच में एक अच्छानक तिर से आवाज आती है कमरे में दिखाई नहीं को ती जै कौन बोला उस नीलमा वाले भीने से प्रकाश के अंदर उसी में एक आवाज जैसे पहले आई थी वही दुबारा प्रकाश आता है और आवाज आती है गुर्म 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 आज से आठ दिन के बाद तुम्हें दर्शन देंगे और उसके आठ दिन के बाद तुम्हें नाम देंगे और उसके आठ दिन के बाद उनको दर्शन देंगे। इतने सारा कम कतम हो गया है। और हम तो ऐसे बहुत चत्र में ओड़े हुए था है क्योंकि जुद्धी मार पेलिए सो कि निया। तुम एसे करके बाद उसके आठ दिना दोुम्हें अजिता कि इसके वाद शारा कतम हो गया हम गया। अननदपूर पुटिया में बाई जी के नहां मूमी का आना जाना मूमी यह जानती है कि अननदपूर लंगरी क्या है। वो सवेद साड़ी बाईजी को में हुए थी और सवेद सूुट बेहन जी का मेरे सोजे दिया को ब्रह्म कुमारी है। हमको ससंग अच्छा लगता था तो हर सवंबार के सवंबार उम में ससंग पिछेगा जाना। तो जैसे ही वहाँ पर राए तो उस दे वह इस ऐपाय को देना आग्ट आटमा देना। और मा मेरे ससंगे बाद बहीं बैसे बैकी जलने को थी, विदी जपास। तब इतनी बड़े बच्चे होता है, ये बच्ची बैक्के अब लगा हुआ है, तो इतने बड़े बच्चे को क्या दो है। अब साथी जाएंगे पापा तो रुचाहे तूर पे रहते हैं, चुटी को पे जबाएंगे तब लोगों ने कहना शुरू करते हैं, तो सरदार जी रहते हैं ये सरदार नी पागर होगी। ये भी तग्मा मिल चुका था। और प्यारे अब जो है बाई जी ने पकड़ा ममी को बोले लाज को और नाम डेल है। भाई जी अशी सरदार अभी नाम माने चक्कत ना पहने अपने लाव अपने फोल टुको। भाई अब बड़ी बहस की ममी ने। उसके बाद में जो है भाई जी ने लास्ट में इतनी बात कही कहते कि दे तुक। आज तक तुमको हमने कभी निका कब से तुम आ रहे हो। पर आज अगर कह रहे हैं को हो सकता कोई हमें भी प्रेशर दे रहा हो। तो तुम नाम ले ले, अगर तेरी समझ में नाय तो छूड़ दी ओ, क्या कि पक्काँ छोड़ सकती हैं हो। भाई इवले हाँ छोड़। उसके बाद माता मेरी को नाम मिला। और जो नाकियों की यह जो फर्ण समझ के वो करती गई, ना घर्ज ना गर्ज जो फर समझ के वो करती जारी थी नित नेम बगएरा उसका रिज़ दिए हुगा के अंदर की खेती टूटल तयार थी बस भाई जी ने नाम का वीज़ डाला और माता जो बैठी या पूरी रात बैठी रही बाई जी बार बार मेरे को एक नारे रसी ने कि ये बच्च बच्च कभर बिंजी से बोले इसका घ्यान लख लाना थे उसको और पूरी रात मेरे ने ले देंगा और दूसरे भी पूरी रात एक चौपड़ी पर लख लेती एक शोचू की तीसरे दिन उसकी 10-11 मले के करीब आँप भी तो बाई जी से कहती आप तो बहुत्स है बाई जी बोले हम बग्माना तो हम बग्मान के पासे लें चलेंगे और ये बात तब की है अनंपुर वाले चोती पाईशाई उससरे नहीं नहीं बेखे थे तीसरी पाईशाई समाच चुपे थे चलो बाई और इत्फातन पापा आगे दो दिन की चुटी पे बाई जी नहीं पापा से का भगत जी बेसाखी का तवार है हम सब जंडिली का अनंपुर जा रहे हैं अगर आप बहुत इस बग्यानी को रहे जाएं पापा उस समय आठी ता सुर्पे की टिकटी लखना उसे अनंपुर की अश्वा कमार पे बीना जाते थे बीना से बदलते थे रात रुखना उता था कुछ ऐसा पंगा था पापा ने आचे दोसों पर ये पकड़ाएं जो आप मरजी कर रहे ना ले जाओ और इसको करा गोई इनके वाद पापशे नहीं और गोई अरप इनके वाद नाम मिला और आट इनके बाद जाए दर्शे मुले और ममी कहती है कि मेरे को तो लगा बोजे चौती पाशाई बैठे हुए थे ऐसे धाज ऐसे गुर्मुक बेव जी बैठे है रपाला में करना पर जाए उसके बीजुएं ये बात सिद्ध दढ़ने के लिए कि गुर्मुक की किमत क्या है एक बार घ्यान पर बैठी थी तो उसे अचानक से आवाज आती है गुर्मुक आज गुर्दवारे चले रणा वहाँ पर तीन दिन से एक फ़पीर बूखा बैठा उसको भर ले जाना खाना खिलाना वो केवल मुंगी की दाल खाता है पुष्टुफल का खाता और साथ में थोड़ा दू दे लेना और वहाँ नहीं चलेगा भाई तो ममी नहीं सोचे यह क्या है उसको यह होता था कि यह सचा है कि छूट है तो उस बात को समझने के लिए और ममी चली की गुर्दवारे और वहाँ जाकर कि ऐसा नहीं कि वहाँ पूछ नहीं रहा था बड़ी भीड लगी थी उनके पास उन् मैं निदूरे के हाथ की रोखी ना कूँ तीन दिन से वो भूगे प्यास से रहे लेकिन उन्हों ने जो है किसी की भी रोखी स्रीकार नहीं की और तीसरे दिन जब वो प्रेड़ना होने के बाद में पहुंचे हैं तो यह वहाँ जातर जो इसमें उनसे का चलो वात्मा जी गर्पे लंगा चलो उन्हों ने का तेरे गुरू कौना वे तो बड़ी चौड़ी होके आई है मेरे गुरू अनंदपुर वाले गुर्मा रग्जी की चापरबाद में मिली उस वक्तर अनंदपुर वाली इससे बहु पकीर ने हाथ मुचे टिये और आंखे भर के वो लगा अज तीन दिन के बाद मुझे मेरी ख़वर यहां पर ना तो ममी के कोई फरस्त गरस्ता पर ना कोई उनका हरस्ता था तो क्या के वए फरस्त और वो फरस्त समझ के अखना काम तर पी चली जा रही थी और यही कारण दा कि इतनी जो हैच अटाली घंटे की अखंड समादी प तो प्यारे ज्यादा नहीं कहेंगे तुमारा टाइम भी हो चला है हमको अपना जो भी कुछ करना हो अगर कोई सेवा मिले पापा ने मेरे तो यह जब मिला था नो मुझे उसी दिन पापा मिले थे और मेरे से ऐसे बने अपनी टोन में जैसे कभी बोलते थे ए जो तुम पार ले या ना यह आग है यह तुमने पार ले यह तुमने पहन लिया है यह आग है समझे लिए ना आज से पता पता तेरा बहरी हो जाएगा तो हो बात इतनी सत है कि हम पता नहीं सकते हैं। करते हैं पर फेर भी एक बात का ध्यान रखना, आगे ही बढ़ते चले जाना, पीछे बढ़ते बते हैं। और अगर तेरे मन में भी किसी बात पे शंता आ गई, तो हमारे इन गुर्व जनों की और हमारी जो इंसर्ट होगी, तो मैं अगर श्रीर में भी तो हूँ नहीं, तो मैं फिल भी रोग करना। दुफी मत करना, और इन लोगों की इज़त पे डाग मताने देना। हमारे डप्सिखी धर्म में सेवा का महत्तव और गुरू का महत्तव क्या है ये बात हमेशन जाब रखियो। वही तारण है, आज तक नहीं के अशिरवार से चलते चले जा रहे हैं। काफी आदिया तुफान फू आते हैं, आने तो चलता रहता है। तो प्यारे उन्हें हरुसें, उन्हें के सहारें, ना मेरी कोई धर्ज है और ना मेरे पास कोई हर्ज है। और हम अगर कुछ भी करेंगे तो केवल मेरा फर्ज जो है, वो हम करेंगे। और इसके इलावा मेरे पास और कुछ भी नहीं है। कि अगर तुम्हें लैत करने में लेटिन साफ करने की सेवा मीलें अगर पापा की शब्द है किए एक फ़ार लैतिन ग़ियो चैरे बातिसी आ का सपप अनंद में चाहिए सेवा को फर्च समझके ऊब बड़ा आनंद मिलता है और अगर हम जो है कि जब्रता के शाओ धलाये हमने करेंगे तो क्या होगा? क्या हां चेक को इन्हीं होाइगा, मैं निधनु यो तै यो रहे ता है ये तो इसमें पिर हमारा कुछ भी नहीं हो सकता, प्यारे, आप सब यहां पर आए, शेरी गुर्माराजी ने आप सबकी पाविंखार की आदिरी लगवाई और अपना प्यार भख्षा, ऐसे ही आप अपने प्यार को प्यार के प्यार के प्यार को समय के रखना और उनका अशिरवाद पाने के लिए जो भी सेवा मिले उसको अपना फ्रस समझ के आगे से आगे बढ़ के चले जाना कर वार के आपकी आपना प्यार की आपना बढ़ के बढ़ का बढ़ के तो अब।